स्वागत है आप सबका वीमेन बिग बैश लीग के डबल हेडर के दूसरे मुकाबले के अंदर। वैसे मैच नंबर नौ है, मुकाबला होगा between Sydney Sixers and Melbourne Stars women. खेला जाएगा नॉर्थ सिडनी ओवल सिडनी के ऊपर। मैच टाइमिंग है दोपहर के एक बज के पैंतालीस मिनट। तो इस मुकाबले के अंदर आपको दो बहुत बढ़िया प्लेयर्स वापसी करते हुए दिखेंगे। सिडनी सिक्सर्स की बात करते हैं तो आपको अलेसा हेली यहाँ पर खेलती हुई दिखेंगी और जो मेलबर्न स्टार्स है यस्तिका भाटिया वापसी कर रही हैं, जो रिसेंटली इंडिया के अंदर सीरीज खेल रही थी अहमदाबाद के अंदर अगेंस्ट न्यूजीलैंड ओडीआई वाली, बट दीप्ति शर्मा अनअवेलेबल है due to the personal reasons. देखते हैं कब अवेलेबल हो पाती है। तो दोनों टीम्स की जो ग्यारह है उसमें चेंजेस होंगे और कुछ प्लेयर्स का रोल बदलेगा, उसके बारे में डिटेल से बात करूंगा। पिच के बारे में हम डिटेल से यहाँ पे बात करेंगे। रिसेंटली अभी थोड़ी देर पहले मैच खत्म हुआ है Sydney Thunder versus Hobart Hurricanes का। तो पिच यहाँ पर किस तरह से बिहेव करती है, स्टेडियम के डायमेंशंस क्या है, हर एक प्लेयर के स्टैट्स, हर एक प्लेयर की प्रोफाइल है, जैसे कि head to head numbers, venue numbers, player का फॉर्म, एट लास्ट टाइम मैचअप्स देखेंगे, किस बॉलर ने किस बल्लेबाज को कितनी बार परेशान किया है, ये देखना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मजा आएगा, एक top class games, top two side teams and it's will be cracking game. Telegram channel join कर लो, फायदा क्या है, लाइनअप्स के बाद कोई भी अपडेट आती है मैं टेलीग्राम पे दे देता हूँ। टेलीग्राम का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन और नीचे कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है, मेक श्योर करें आप ज्वाइन कर लें। यहाँ पर बहुत सी अपडेट्स आपको मिलती रहती है जो लास्ट मिनट में बहुत इंपॉर्टेंट रहती है। चलते हैं Pitch Report की तरफ। तो नॉर्थ सिडनी ओवल के ऊपर मैच है, जहां पर थोड़ी देर पहले इकतीस अक्टूबर को मैच हुआ दिवाली के दिन, और आप सबको दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। सिडनी थंडर और हॉबर्ट हरिकेन्स का मैच था। इसमें हुआ क्या, बारिश की वजह से मैच छोटा हुआ, 146 बनाया पहले जो होम टीम थी सिडनी थंडर, उसने बैटिंग करके सत्रह ओवर के अंदर, और फिर हॉबर्ट हरिकेन्स आती मात्र 113 बना पाई, आठ विकेट लूज किए और ये टीम हार जाती है। इससे पहले एक सौ इकहत्तर बना, ये टारगेट चेस नहीं हुआ। सिडनी सिक्सर्स इसको चेस कर रही थी अगेंस्ट एडिलेड स्ट्राइकर्स, जो उनतीस अक्टूबर को मैच हुआ था। इससे पहले 147 टारगेट चेस नहीं हुआ, 147 बना चेस नहीं हुआ, 172 बना चेस नहीं हुआ, 151 वाला स्कोर चेस हो गया था मात्र तेरह ओवर में। तो इस महीने अक्टूबर के अंदर यहाँ पे करीबन छह मैचेस हो चुके हैं। दो वुमेन बिग बैश लीग के, चार यहाँ पे टी ट्वेंटी स्प्रिंग चैलेंज का मैच हुए। वो छह मुकाबलों में पांच मैचेस बैटिंग फर्स्ट, एक मैच यहाँ पर चेस करते हुए जीता गया। तो जो वेन्यू है हल्का सा बैटिंग फर्स्ट की तरफ बायस्ड रहता है। सिडनी सिक्सर्स अट्ठाईस में से पंद्रह मैचेस जीती है, मेलबर्न स्टार्स दस में से छह मैचेस यहाँ पे जीत चुकी है। होम ग्राउंड है सिडनी सिक्सर्स का, प्रति ओवर साढ़े आठ के आसपास रन बनता है, अच्छा स्कोरिंग वेन्यू है। और जो लास्ट मैच था Sydney Thunder versus Hobart Hurricanes का, नौ विकेट पेस, तीन विकेट वहां पे स्पिन ने निकाला था उस विकेट पे। सीरियसली आपसे कहूं, थोड़ा सा जो पेसर्स है ना उनका पलड़ा भारी रहा है, पिच पे ज्यादा ग्रास थी स्टार्टिंग के दो मैचेस के अंदर। अभी तक इस वेन्यू के ऊपर जो पिछले छः मैचेस हुए, ठीक है, उसमें क्या हुआ है, पेसर्स ने 40 विकेट निकाला है, पहली पारी में 22, दूसरी पारी के अंदर 18, राइट आर्म पेसर 35, लेफ्ट आर्म पेसर 5, स्पिनर्स के 32 विकेट है, पहली पारी में 13, दूसरी पारी में 19, ऑफ स्पिनर्स का 16, लेग स्पिनर्स का 13, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का 3 विकेट है। अब मैं आपको पिच की फोटो दिखाता हूँ। ये पिच ऐसी दिखती है यहाँ पर, देखें आप, ग्रास रहती है हमेशा एंड डायमेंशन है 59, 51, सामने 58, ये डायमेंशंस बदलते रहते हैं जैसे पिच बदलती है। और ये देखो आप स्टेडियम का व्यू, मतलब बहुत ही प्यारा स्टेडियम, बहुत अच्छी पिचेस यहाँ की रहती है जिस पे आपको ग्राउंड्स बाउंस ज़्यादा देखने को मिलता है। और 54, 57 सामने 66 मीटर से स्टेडियम को पूरा व्यू। एंड ये सामने ओपेरा हाउस है जो दिख रहा है ना आपको, सिडनी का ओपेरा हाउस, बहुत ही फेमस है ये। तो ये पूरा स्टेडियम का व्यू हो गया। एंड आपको वेदर फोकास्ट देखनी है तो आप गूगल में आइए, क्योंकि आज जो मैच था यहाँ पे, मैं जब वीडियो शूट कर रहा हूँ इकतीस तारीख को, यहाँ बारिश आई थी। क्या सर्च करें यार, नॉर्थ सिडनी ओवल सर्च करता हूँ सीधा। मैच डे के दिन बारिश नहीं है भैया, देखते हैं चांसेस ऑफ शावर बनेंगे जब मैच स्टार्ट होगा, एंड होगा ना उस टाइम पे चांसेस ऑफ शावर है सेकंड इनिंग्स के अंदर, एकदम लेट 16-17 ओवर के आसपास बारिश आ सकती है। दोनों टीम्स ने आपस में 18 मैचेस खेले हैं, 9 जीती है सिक्सर्स, 8 जीती है मेलबर्न स्टार्स, एक मैच नो रिजल्ट गया है। सिडनी के ऊपर दोनों टीम्स ने 3 बार आमना सामना किया है और 2-1 से आगे है सिडनी सिक्सर्स जब इस मैदान पे दोनों टीम्स खेली है। पैरी ओपन करेगी हेली के साथ, अगर इस मैच में हेली खेलती है, स्क्वाड के अंदर आ चुकी है, 13 प्लेयर का उन्होंने स्क्वाड डिक्लेयर किया है। हॉली एर्मिटेज आपको 1 डाउन दिख जाएंगे, Sarah Bryce 2 down, Ash Gardner, Elsa Hunter, Madeline Brown, Ecclestone, Kaomi Bray, Courtney Sippel, Lauren Cheatle, Mathalda Carmichael और कैट पिले, इनके ट्वेल्थ और थर्टीन प्लेयर हो सकते हैं इस मैच में। मेलबर्न स्टार यस्तिका भाटिया ओपन करेगी मैग लैनिंग के साथ, इनेस मैक्कॉन, फिर आएंगे Annabel Sutherland, Marizanne Kapp, Rias McKenna, Tash Flintoft, Kim Garth, Sasha Moloney, Sophie Day, Maisy Gibson. Deepti Sharma is unavailable, देखते हैं कब आती हैं ये। ये सिडनी सिक्सर्स के टी ट्वेंटी नंबर्स है विद द बैट, ये विद द बॉल नंबर्स है। अब हम यहाँ पे हर एक प्लेयर के स्टैट्स को देखेंगे। तो आप देखो जो पेरी है 16 मैचेस हेड टू हेड के अंदर खेल चुकी है, करीबन 536 रन है एंड 4 विकेट है, 7.7 की इकोनॉमी है, 52 का स्ट्राइक रेट है, 3 से 4 ओवर डाल रही है, विद द बैट ओपन करती हैं, बहुत ही ज़्यादा फैंटेसी वैल्यू है। और बॉलिंग फर्स्ट 4 मैच में 1 विकेट है, बॉलिंग सेकंड 11 मैचेस में 3 विकेट है, 11 बार विकेटलेस गई है, 14 मैचेस में इसने आई मीन 15 मैचेस में बॉलिंग कराई है। Batting first 45, 28, 0 4, 91 not out, 58, 687 not out, 21, 11, 22। Venue के ऊपर 41 मैच 1150 के आसपास रन, 48 की एवरेज, 25 विकेट है। ये अद्भुत क्रिकेटर है, एक शतक 8 अर्धशतक है यहाँ पर। बैटिंग फर्स्ट 16 मैचेस में 661 रन है, चेस के ऊपर 15 मैचेस में 486 रन है।
Holly Armitage head to head नहीं खेला, वेन्यू के ऊपर दो मैचेस में सात रन से, बैटिंग फर्स्ट दो, चेस के ऊपर पाँच। रिसेंट फॉर्म ठीक रहा, इतना स्पेशल नहीं, इतना खराब भी नहीं कहूँगा मैं। एश गार्डनर कुल मिला के सोलह मैचेस खेले हैं और हेड टू हेड के अंदर 420 रन इस टीम के अगेंस्ट अच्छा प्रदर्शन रहा है, तेरह विकेट है, सेवन पॉइंट टू की इकोनॉमी है। एंड बॉलिंग फर्स्ट चार मैचेस में पाँच, बॉलिंग सेकंड नौ मैचेस में आठ विकेट है, छह बार विकेट लेस गई है। वेन्यू के ऊपर तैंतीस मैचों में आठ सौ तीस रन है, तीस विकेट है, सेवन पॉइंट सिक्स की इकोनॉमी। बैटिंग फर्स्ट सत्रह मैचेस में पाँच सौ छत्तीस रन, बत्तीस की औसत है। चेस के ऊपर चौदह मैचेस में अट्ठाईस की औसत, तीन सौ के आसपास रन है। टूर्नामेंट अभी तक अप टू द मार्क नहीं है, दो मैचेस इस प्लेयर ने इस टूर्नामेंट में खेले हैं, छह रन बने और जीरो विकेट्स निकाले इसने अभी तक। पावर सर्ज में ओवर डालती है तो भी विकेट नहीं मिल रहे। सारा ब्राइस का बासठ रन था जो लास्ट मैच में इस वेन्यू पे इसने नॉक खेली थी अगेंस्ट एडिलेड स्ट्राइकर्स, बहुत अच्छी नॉक थी वो। उससे पहले छत्तीस नाबाद की रही थी मैच विनिंग। एल्सा हंटर इस वेन्यू पे अट्ठाईस कर चुकी है, लास्ट गेम में बहुत अच्छी दिखी थी जिस तरह से इसने डार्सी ब्राउन को छक्का और चौका मारा था, वन सिक्सटीन, एक सौ सत्रह के आसपास वो क्लिक कर रही थी। एंड मैटलिन ब्राउन के चौदह मैचेस के अंदर एटी सिक्स रन है, नॉर्मली एज ए बैटर खेल रही है एंड नौ विकेट हैं। बॉलिंग खैर कम चांसेस है क्योंकि जब आप ग्यारह देखते हैं इस टीम की, उसमें पहले इतने सारे बॉलिंग ऑप्शंस, तो मैटलिन ब्राउन का चांस थोड़ा सा कम है बॉलिंग के अंदर। बैटिंग फर्स्ट सोलह नाबाद, आठ नाबाद, उन्नीस चेस के ऊपर एक नाबाद, पाँच दो जीरो पैंतीस। एंड वेन्यू के ऊपर तेरह मैचेस में वन एटी सिक्स रन है। देखते हैं इस क्लैश के अंदर क्या कर पाती हैं ये। रोल थोड़ा सा कम है as compare to other players. फिर बात आती है यहाँ पे एकलस्टोन की, दो मैचेस में दो विकेट, चौबीस रन, बॉलिंग सेकंड किया है, एक एक विकेट निकाला है, विद द बैट 24 रन है। वेन्यू के ऊपर सात मैच 84 रन, आठ विकेट, सेवन पॉइंट सिक्स की इकोनॉमी है। देखते हैं इस गेम में इनका क्या योगदान हो पाता है। मथाल्डा कारमाइकल नौ मैचेस में 94 रन है इसके हेड टू हेड के अंदर। एंड जब आप वेन्यू की बात करते हैं, आठ मैचेस के अंदर कुल मिला के तीस रन, मतलब जो मेरे हिसाब से इतने स्पेशल नहीं है जिस लेवल की ये प्लेयर है। फिर आती हैं यहाँ पर कॉटनी सिपेल, कुल मिला के सात मैचेस के अंदर तीन विकेट, बॉलिंग फर्स्ट चार मैच में एक, बॉलिंग सेकंड तीन में दो। इसके वेरिएशंस बहुत अच्छे हैं, स्पेशली जो बैक ऑफ द एंड आती है, ऑफ कटर आती है। बस दिक्कत क्या है, इसके ओवर कंफर्म नहीं होते हैं, इतने सारे बॉलिंग ऑप्शंस। वही बात आ रही है, उसमें मैटलिन ब्राउन भी एक ऑप्शन है, क्या पता करवा ले से भी बॉलिंग। सात मैचेस में दस विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट पाँच मैच के अंदर छः है, बॉलिंग सेकंड के अंदर दो मैचेस के अंदर कुल मिला के चार विकेट। अच्छा परफॉर्मेंस रहा है वैसे इस प्लेयर का इस वेन्यू के ऊपर। काउमी ब्रे एक मैच में दो run zero wicket, last game में तीन ओवर का स्पेल था जो मेरे हिसाब से अच्छा था। चिटेल का दस मैचेस के अंदर आठ विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट चार मैचेस में दो against Melbourne Stars, bowling second छः में छः विकेट है, पांच बार विकेटलेस रही है। वेन्यू के ऊपर सोलह मैचेस में उन्नीस विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट दस मैच में आठ, बॉलिंग सेकंड छः मैचेस में ग्यारह। लास्ट गेम में तीन विकेट हॉल निकाला था जो बहुत ही क्लासिक स्पेल रहा था इनका।
फ्रैंकी निकलिन टू वेन्यू कुछ नहीं, कैट पैटरसन ने भी कैट पहले मिलिया। खैर हेली की बात करते हैं क्योंकि इस मैच में आपको खेलते हुए दिखेंगे। पंद्रह मैच साढ़े पाँच सौ रन, उनचालीस के एवरेज, एक सौ सत्तावन का स्ट्राइक रेट, पाँच कैच चार स्टंपिंग है और अच्छे परफॉर्मेंस आए। मतलब आप खुद देखें, दो तो शतक है इस टीम के अगेंस्ट मेलबर्न स्टार्स, छः पाँच नौ चार सत्तर पैंतीस एक सौ छः फोर्टी थ्री थर्टी वन। पिछली छः innings batting first I mean पाँच कमाल की रही हैं। चेस के ऊपर भी बहुत अच्छी इनिंग्स रही है, इक्कीस सत्ताईस एक सौ ग्यारह सत्तावन चौदह दस। और मेरा मानना है शायद इस मैच में हेली कीपिंग ना करें, शायद सारा ब्राइस ही करें, क्योंकि हेली इंजरी से आ रही हैं और तो शायद इसको गेम टाइम दे दिया जाए कि आप कीपिंग मत करो, बैटिंग करो, मुझे करो। हेली का पैंतीस मैच नौ सौ चालीस रन, सत्रह कैच सत्रह स्टंपिंग है, तीस के एवरेज है। इस वेन्यू पे दो शतक तीन अर्धशतक है, पाँच बार थर्टी है। थर्टी का मतलब होता है तीस से पचास वाले स्कोर को हम थर्टी कहते हैं। तैंतीस इनिंग्स में इसके आंकड़े हैं। इजाबेला स्क्वाड में नहीं है वैसे, रिन बेंच भी वापसी नहीं करी है। तो अब देखो पिछले गेम में क्या हुआ था, चिटिल ने डाला था पहला चौथा बारहवां अठारहवां, ये था फर्स्ट गेम के अंदर। लास्ट मैच की बात करता हूँ मैं जो इसी वेन्यू के ऊपर था। चिटेल का था पहला तीसरा सोलहवां अठारहवां, अठारहवां पावर सर्च था। एकलस्टोन का दूसरा आठवां तेरहवां उन्नीसवां, पेरी का सात चौथा सातवां बारहवां, काउमी ब्रे का पांचवा नौवां पंद्रहवां, गार्डनर का छठवां दसवां सत्रहवां बीसवां, सत्रहवां ओवर पावर सर्च था। कटनी सेपल का ग्यारहवां चौदहवां। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब चलते हैं दूसरी टीम की तरफ, मेलबर्न स्टार्स। इनके बैटिंग नंबर्स हैं, इनके बॉलिंग नंबर्स हैं। अब आते हैं प्लेयर के स्टैट्स की तरफ। तो मैगलनिंग कमाल की क्रिकेटर है, बारह मैच पाँच सौ बीस रन अट्ठावन की एवरेज। इस टीम के अगेंस्ट अलग ही इसका मूड होता है, हर बार रन स्कोर करती हैं, बहुत अच्छी एवरेज, हर गेम में रन बनाए। बैटिंग फर्स्ट में दो फिफ्टी है, चेस के ऊपर चार फिफ्टी है, मतलब बारह में छः फिफ्टी है बारह मैचेस के अंदर। हेड टू हेड में अठारह मैच वेन्यू के ऊपर फोर एट्टी थ्री रन सैंतीस के एवरेज। बैक करो कुछ टीम्स के अंदर as captain vice captain grand league खेल रहे हो तो। इनेस मैकियन थोड़ी सी रिस्की है इस गेम के अंदर, लप्पे मारने आएगी आर या तो पार वाले इनिंग्स, ग्रासी विकेट, थोड़ा सा रिस्क होगा इनके ऊपर। एनाबेल सदरलैंड दस मैचेस में वन फोर्टी एट रन ग्यारह विकेट है, सेवन पॉइंट फोर की इकोनॉमी है। बॉलिंग फर्स्ट पांच मैच में चार, बॉलिंग सेकंड पांच मैच में सात विकेट है। पावर सर्ज में डालती है, बैटिंग अच्छी करती है और बॉलिंग तो खैर इनकी शानदार है ही। बारह मैचेस में इस वेन्यू पे नौ विकेट एक सौ इकतीस रन है। बैटिंग फर्स्ट तेईस जीरो नाबाद बीस आठ तेरह चौंतीस चेस पे तीस नाबाद तीन, बॉलिंग फर्स्ट तीन में तीन, बॉलिंग सेकंड पाँच में छः विकेट है। चार बार विकेटलेस गई है इस वेन्यू के ऊपर। अच्छी प्लेयर है, बैक कर सकते हो आप इसको अपनी फैंटेसी टीम में। मर्जैन कैप पांच मैचेस में इकहत्तर रन से जीरो विकेट है, सिक्स पॉइंट सिक्स की इकोनॉमी है। पता नहीं क्या दिक्कत है, ये एक्स क्रिकेटर है, जी हाँ, सिडनी सिक्सर्स की पुरानी प्लेयर है ये, लास्ट सीजन उसी के लिए इसने खेले थे और एक्स क्रिकेटर, और इस टीम के अगेंस्ट आज तक विकेट ही नहीं निकाला पांच मैचों के अंदर। बॉलिंग फर्स्ट तीन मैच में जीरो, बॉलिंग सेकंड दो में जीरो। वेन्यू के ऊपर सोलह मैच में एक सौ चालीस रन से सोलह विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट पांच मैच में आठ विकेट पे ग्रास होगी। मैं स्पेशली बैक करूंगा इस क्रिकेटर को इस मैच के अंदर। अगर आप ग्रैंड लीग इंडिविजुअल खेल रहे हो, कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। स्मॉल लीग में खैर गार्डनर और पेरी से बेहतर ऑप्शन है नहीं।
सदरलैंड फिर थर्ड ऑप्शन सबसे बढ़िया। रियास मैकिना छः मैचेस में बारह रन दो विकेट, वेन्यू के ऊपर दो मैचेस में चार विकेट। ये भी एक बॉलिंग ऑप्शन है मेलबर्न स्टार्स के पास जिसका अभी तक इस्तेमाल नहीं हुआ है। इस गेम में हो ही सकता है कि शाशा मोलोनी की ओर कट सकता है, जो स्पिनर है ना मैसी गिब्सन, मोलोनी की ओर कटेंगे, टेस फ्लिंटॉफ का ओवर बढ़ेगा, रियास मैकिना शायद एक या दो ओवर डाल जाए, चांसेस बहुत सारे हैं। ये जो वीडियो में मैं जो बीच में बातें करते हैं ना बहुत इंपॉर्टेंट होती है। कुछ फैंटेसी एक्सपर्ट क्या करते हैं भाई बंधु अपने अपने यार हो तो ज़्यादा उनको कुछ कमेंट नहीं करूँगा मैं, वीडियो देख रहे हैं बहुत बड़ी बात है मेरी, ठीक है। वो भाई क्या करते हैं वीडियो का स्टैट्स वाला सेक्शन देखते ही नहीं, सीधा आता है फाइनल टीम देखने और मैचअप, उनको मतलब नहीं है स्टैट्स से। लेकिन स्टैट्स में जो बातें होती है ना कि ओवर डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होगा इस गेम में, हमने इवन लास्ट गेम में बात करी थी कि कैथरीन ब्राइस आज ही मैच था वहाँ पर, उसने ठीक ठाक पॉइंट भी दिया और वो जो प्लेयर थी ना बहुत इंपॉर्टेंट थी उस मैच में। डलिंगटन के बारे में हमने बात करी थी, अगर आप ध्यान से देखें लास्ट मैच में क्या हुआ था, डलिंगटन को हमने बैक भी किया था। मैं तो खैर एक लीग खेली थी मैंने मुश्किल से, मैंने कॉन्टेस्ट ज्वाइन ही नहीं किए थे। अगर आप देखेंगे ध्यान से, ये देखो चौथा रैंक था इसके अंदर। वही जो हमने डिटेल से बात करी थी डलिंगटन को बैक करना है, उसको बहुत कम लोगों ने लिया था, मात्र सोलह परसेंट। तो ये जो बेसिक चीज़ें होती है ना कि वो डिस्ट्रीब्यूशन कैसा रहेगा इस गेम में, क्या हो सकता है, ये सारी चीज़ें हम यहाँ डिस्कस करते हैं। तो मैं आपसे हमेशा रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियो पूरी देखा करो, बहुत सी यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस होती है। मैं आपका ज़्यादा वक्त ज़ाया नहीं करूँगा। मेरे भाई कहाँ चला गया मैच, बातों बातों के अंदर यही होता है, गायब ही हो गया मैच। तो टेस्ट फ्लिंटॉफ के ओवर के चांसेस इस गेम में बैटिंग से इसके सात मैचेस में चौबीस रन से छः विकेट हैं, बॉलिंग फर्स्ट तीन मैच में एक, बॉलिंग सेकंड चार मैचेस में पाँच विकेट है, वेन्यू के ऊपर सात मैच में साठ रन छः विकेट है और can be the lethal pick in this game, try कर सकते हो। सोफी रेड का दो मैचेस में तेरह रन, वेन्यू के ऊपर नहीं खेला है, आ, खेला था पर बैटिंग नहीं आई थी एक मैच के अंदर। किम गार्थ का आठ मैच में ग्यारह विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट चार में चार, बॉलिंग सेकंड चार मैचेस में सात विकेट है, दो बार विकेटलेस गई है। फाइव पॉइंट सिक्स की इकोनॉमी है, पंद्रह का स्ट्राइक रेट है। वेन्यू के ऊपर छः मैचेस में चार विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट एक मैच में जीरो, बॉलिंग सेकंड पाँच मैचेस में चार विकेट। मेरे समझ के बाहर है यार, वेन्यू पे खराब नंबर्स क्यों इनके इतने। अच्छी बॉलर, इकोनॉमी तो ठीक रही है, यहाँ पे और बेहतर बॉलिंग करा सकती है। शाशा मोलोनी का चौदह मैचेस में दो विकेट एटवुड के अंदर, पाँच इनिंग्स में बॉलिंग कराई है। वेन्यू के ऊपर सात मैच खेल के पाँच इनिंग्स में बॉलिंग कराई है, चार विकेट है। जो बॉल सेकंड करते हुए बॉलिंग फर्स्ट दो मैच में जीरो, बॉलिंग सेकंड तीन मैचेस में चार विकेट है। सोफी डे मोस्टली तीन से चार ओवर डालेगी, इसको फर्क ही नहीं पड़ता कंडीशन से। बॉलिंग से बॉलिंग फर्स्ट छः मैचेस आई मीन तीन मैच में छः विकेट है। Again this team Sydney Sixers, bowling second चार मैच में तीन विकेट, अच्छे आंकड़े हैं। हेड टू में सात मैच में नौ, वेन्यू के ऊपर नौ में नौ विकेट्स हैं। इनफॉर्म बॉलर है, बैक कर सकते हो आप फैंटेसी टीम के अंदर एज ए नॉर्मल प्लेयर। आगे चलते हैं, लास्ट सीजन भी बहुत अच्छा गया था इनका। मैसी गिब्सन का दस मैचेस में छः विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट आठ मैच में चार, बॉलिंग सेकंड दो में दो, वेन्यू के ऊपर सात मैचेस में पाँच विकेट है। एंड दीप्ति शर्मा यष्टिका भाटिया आपको ओपन करती हुई दिखेंगी मोस्टली। सैंतीस, चौबीस, छत्तीस इस तरह से इसका फॉर्म रहा है, ठीक ठाक रहा है। थोड़ा सा स्लो खेलती हैं as compare to many other players. मेरे हिसाब से क्यों साइन किया है उनको मेरे समझ के बाहर है, मैं बेइज्जती नहीं कर रहा, मैं बस आपको बात बता रहा हूँ। कैप का पहला, तीसरा, आठवां, सोलहवां, किम अर्थ का दूसरा, चौथा, दसवां, उन्नीसवां था। सदरलैंड का पांचवा, तेरहवां, अठारहवां, बीसवां, उसमें तेरहवां पावर सर्ज का ओवर था। मलोनी का छठवां, टेस फ्लिंटॉफ का सातवां, सोफी का नौवां, ग्यारहवां, चौदहवां, सत्रहवां, चौदहवां था पावर सर्ज इन्होंने डाला था। मैसी गिब्सन का बारहवां, पंद्रहवां था। मैचअप्स देखते हैं तो पैरी हैं जो फंसती हैं सोफी डे के सामने, इकतीस गेंद तैंतीस रन छह इनिंग्स में दो बार आउट कर चुकी हैं। कैप ने उन्नीस इनिंग्स में तीन बार आउट किया। दोनों बहुत अच्छी सहेलियां हैं और मेरे हिसाब से ऐसा कोई मैचअप मेरे को लग नहीं रहा जो पैरी को डिसमिस कर सकता है। दिन रहा तो वो देखो कई बार क्या होता है, मैचअप होता है तो भी प्लेयर आउट नहीं होता, उनका दिन होता है, तो नॉर्मली शायद इनका दिन ना हो तो जल्दी आउट हो सकती है। वैसे नंबर्स अच्छा है। गार्डनर अप अगेंस्ट सदरलैंड आठ इनिंग्स में चार बार आउट कर चुकी है, पैंतीस बॉलों में इकतालीस रन है। दीप्ति तो खैर खेलेगी नहीं। सोफी डे छह इनिंग्स में दो बार आउट कर चुकी है, पच्चीस गेंदों के अंदर इक्कीस रन देके। एल्जांडर, सोफी एक्लस्टोन, एरिन बिंस नहीं है, मैटलिन ब्राउन का देख लीजिए आप, मथल्ला कार्माइकल स्क्वाड में है। सदरलैंड के सामने दस बॉल चौदह रन पाँच इनिंग्स में दो बार आउट किया है। हेली भी स्क्वाड में है। इनका मैचअप बनता है किम गार्थ के साथ। नौ इनिंग्स के अंदर तीन बार आउट किया है, इक्यावन गेंदों के अंदर उनचालीस रन देके। सोफी डे ने सत्ताईस गेंदों में पचास रन देके, पाँच इनिंग्स में दो बार आउट किया। धुलाई भी तगड़ी भी है वैसे इनकी, कैप को भी इसने अच्छा ही खेला है। मेलबर्न स्टार्स की तरफ आते हैं तो Meg Lanning up against Gardner ना एकलस्टोन, ऐसा कोई मैचअप नहीं लग रहा है जो मैं पॉइंट आउट करूं। सदरलैंड वर्सेस एकलस्टोन ये हमेशा मैचअप रहा है। चिटेल के साथ दस बॉल नौ रन तीन इनिंग्स में दो बार आउट किया। एकलस्टोन ने बारह इनिंग्स में चार बार आउट किया, पैंसठ गेंदों में उनचालीस रन दे गए। मर्जैन कैप अगेंस्ट मैटलिन ब्राउन चार में दो, चिटेल ने चार इनिंग्स में एक बार आउट किया, अठारह बॉलों में पंद्रह रन दे गए। चिटेल और साउथ अफ्रीका कनेक्शन बहुत पुराना है, हर साउथ अफ्रीकन प्लेयर्स को आउट करना जानती है ये। एकलस्टोन सत्रह इनिंग्स में पांच बार आउट कर चुकी है। मर्जैन कैप को गार्डनर ने नौ इनिंग्स में तीन बार आउट किया, फिफ्टी सेवन बॉल के अंदर सिक्सटी एट रन देके। फिर आती है यहाँ पर रियास मैकिना वर्सेस गार्डनर, तीन बॉल एक रन दो इनिंग्स में दो बार आउट किया। टेस फ्लिंटॉफ वर्सेस कटनी सिपिल, पांच बॉल तीन रन दो इनिंग्स में एक डिसमिसल है। Sophie Reid versus Melia Kerr, Kim Garth versus Gardner, उन्नीस बॉल बीस रन चार इनिंग्स में दो बार आउट किया है। यष्टिका आपको दिखेंगे जिनका मैचअप है गार्डनर के साथ, बारह इनिंग्स में एक बार आउट हुई है। पेरी ने इसको बत्तीस बॉल में तीस रन देके छह इनिंग्स में एक बार आउट किया है। साइन अप कर सकते हैं विजन के ऊपर, फायदा क्या है भाई साहब, एक तो मेरे को एफिलिएट मिल जाएगा, ठीक है, दिवाली का टाइम है, खर्चा पानी चाहिए रहता है, वो मिल जाएगा। और आपका फ़ायदा यह है कि मैं खुद यहाँ स्मॉल लीग खेलता हूँ, तो ऐसे ही नहीं खेलता कि एक तो आपको यहाँ पे जीएसटी फ्री देखने को मिलता है और जो टीडीएस है ना उसके आपको पॉइंट्स मिल जाते हैं, आपको यूज़ कर सकते हो स्मॉल लीग कोई भी लीग के अंदर। पैरी गार्डनर कॉमन कैप्टन होंगी, अलग जाना तो एनाबेल सदरलैंड है, मर्जैन कैप है, एकलस्टोन मैगलनिंग को आप रोटेट कर सकते हैं। टीम्स बना लेते हैं फटाफट बिना देरी करे। तो कीपिंग सेक्शन मेरे पास बहुत अच्छी ऑप्शन है इस गेम में। हीली है, सारा ब्राइस है। अगर सारा ब्राइस का बैटिंग ऑर्डर नीचे जाता है, अगर ये मेरे को जितना लग रहा है मोस्टली हॉली अर्मिटेज आएगी नंबर तीन पे, नंबर चार पे शायद गार्डनर आ जाए। सारा ब्राइस का बैटिंग ऑर्डर नीचे जा सकता है, तो मैं यहाँ पे फिर हेली को ही प्रीफर करूँगा ओवर यशिका भाटिया। बैटर सेक्शन में चलते हैं। इससे पहले मैं ऑलराउंडर में हमेशा आता हूँ वुमेन गेम्स में, Marizanne Kapp, Ash Gardner, Annabel Sutherland, Tess Flintoff में लास्ट मिनट में देखता हूँ जगह बन रही है नहीं। बॉलिंग में जाइए, एक्लस्टोन को बैक करिए, Sophie Day important, Kim Garth, Lauren Cheatle and Courtney Sippel की ओर कट जाते हैं। आ जाइए बैटर सेक्शन में मैग लैनिंग, पैरी। अब मेरे पास एक प्लेयर की जगह है। यहीं पे स्मॉल लीग का डिफरेंस हमेशा क्रिएट होता है। इसमें लोग क्या कर रहे हैं, मोस्टली सारा ब्राइस को ला रहे हैं। मैं मना नहीं कर रहा, शायद मैं भी लास्ट मिनट पे ट्राई कर लूँ अगर टॉप चार में इसका बैटिंग ऑर्डर लिस्टेड होता है तो। और कौन है जिसको हम ट्राई कर सकते हैं इस गेम में? वही टेस फ्लिंटॉफ वाली बात आ रही है, बैटिंग ऑर्डर इसका सही है, जस्ट आ जाती है नंबर छः पे, और जहाँ पे एक्लस्टोन वगैरह खेलती हैं, दो से तीन ओवर इस गेम में हो सकते हैं इसके। तो देखते हैं यार क्या होगा। या तो फिर आप कर्टनी सिपिल को बैक कर लीजिए, बहुत ही क्लासी बॉलर हैं जिसके पास बहुत अच्छे चेंजअप्स हैं, विकेट टू विकेट डालती हैं। ट्राई करना, मैं नहीं कहूँगा हर टीम में लेके बैठो, बस दिक्कत है कि ओवर्स कंफर्म नहीं होते यार कर्टनी सिपिल के। तो आप इलेवंथ प्लेयर देखिए, टेस फ्लिंटॉफ ऑप्शन है आपके पास, हॉली अर्मिटेज, सारा ब्राइस और कर्टनी सिपिल, यही ऑप्शन होंगे इस गेम के अंदर। तो देखते हैं, अभी के लिए फिलहाल मैं चले जाता हूँ टेस फ्लिंटॉफ, बहुत बड़ा रिस्क, बट देखते हैं क्या होता है। मिड फीस में बॉलिंग करेगी वैसे, कैप्टनसी में पैरी से बड़ी ऑप्शन है नहीं कहीं, और वाइस कैप्टनसी में एश गार्डनर या तो फिर सदरलैंड के साथ चले जाइए अगर आपका जिगरा कह रहा है। मैग लैनिंग, मर्जैन कैप को आप रोटेट कर सकते हैं। देखते रहिए Stats Guruji, मिलते हैं अगली दफ़ा, तब तक के लिए सी सून, जय हिंद। देखते रहिए Stats Guruji.